Hello friend, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप? स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आज हम बनाएंगे कुर्ती। कुर्ती के लिए हमने पुरानी कुर्ती से माप लिया है। तो इसकी लंबाई चवालीस इंच है, तीरा इसका पंद्रह इंच है और चेस्ट इसकी बयालीस इंच है, वेस्ट चालीस है और हिप छियालीस इंच है। तो इसकी हम मार्किंग करेंगे और कटिंग करेंगे। तो ये अगर हम माप वैसे लेते हैं, बॉडी मा, माप लेते हैं तो उसमें हमें प्लस दो दो इंच का मार्जिन करना पड़ता है, लेकिन इसमें मार्जिन अटैच है तो इसको हम ऐसे ही मार्किंग करेंगे। तो ये हमने लंबाई पे मार्किंग कर ली है। लंबाई पे हमने डीप गला बनाना है तो सवा छः इंच, ढाई इंच माइनस कर देना है तीरा का, तो वो बचा साढ़े बारह इंच। तो साढ़े बारह का हाफ करेंगे तो सवा छः इंच पे हमें मार्किंग कर लेनी है। और तो ये हमने सवा छः इंच पे तीरा की मार्किंग कर ली है। अगर हमें पैक नेक बनाते हैं तो हम तीरा को घटाते नहीं हैं, उसमें प्लस वन इंच और करते हैं। और ये हम आर्म होल का निकालेंगे तो आर्म होल का जितनी हमारी चेस्ट है उसका डिवाइड सिक्स कर देंगे तो वो हमारा आर्म होल का निकलेगा। तो सेवन इंच हमें आर्म होल का मार्किंग करनी है। तो ये हम सेवन इंच पे मार्किंग कर लिए और वेस्ट की मार्किंग करेंगे ऊपर से साढ़े चौदह इंच की और हिप की बाईस इंच की। तो ये हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हम फिटिंग की मार्किंग करेंगे। तो ये हमने वेस्ट की मार्किंग कर ली है। और हमें अगर अपर चेस्ट का भी लगाना है तो ऊपर से साढ़े बारह इंच पे हम अपर चेस्ट का मार्किंग करेंगे और ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने बॉडी का मेज़रमेंट चार भागों में कर लिया है। अब हम इसी के अकॉर्डिंग फिटिंग का मार्क लगाएंगे और लूजिंग उसका मार्जिन का। तो हमारी चेस्ट है बयालीस इंच, उसको डिवाइड करेंगे फोर इंच से, तो साढ़े दस पे हमें मार्किंग करनी है और प्लस डेढ़ इंच मार्जिन के लिए, तो वही अपर चेस्ट पे करनी है। और वेस्ट पे चालीस इंच है, डिवाइड फोर करेंगे तो टेन इंच पे करनी है प्लस डेढ़ इंच मार्जिन के लिए। और हिप छियालीस इंच है, डिवाइड फोर करेंगे तो साढ़े ग्यारह आएगा, तो साढ़े ग्यारह पे मार्किंग कर लेंगे प्लस डेढ़ इंच मार्जिन के लिए। अब ये जो मार्किंग की है इन्हें हम आपस में ऐसे मिला लेंगे स्केल के थ्रू। तो ये हमने ऐसे मिला लिए हैं। तो ये हमारी फिटिंग की मार्किंग हो गई है ऊपर की।
तो ये हमारी जो चेस्ट वेस्ट और ये है उसकी मार्किंग हो गई है बहुत अच्छी सी। अब ये हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो आर्म होल पे हम ऐसे इंच टेप रख लेंगे और हाफ करेंगे उसका, और आधा इंच अंदर की तरफ करते हुए मार्किंग ऊपर से ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। फिर पौना इंच पे ऐसे मार्किंग करेंगे और गोलाई की शेप दे देंगे। जो हम आधा इंच अंदर की तरफ करेंगे तो ये नीचे की तरफ हम आधा इंच मार्किंग कर ऐसे मार्किंग करेंगे ताकि हमारे यहाँ आर्म होल में कपड़ा इकट्ठा ना हो और झोल ना आए। तो ऐसे ऊपर से हमें देखो ये हमारा परफेक्ट मार्किंग हो गई है आर्म होल की। हमारा घेर है चौबीस इंच, तो इसका हाफ कर लेंगे, बारह इंच पे मार्किंग करेंगे और प्लस डेढ़ इंच मार्जिन का कपड़ा लेंगे। इसको भी सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे ऊपर से हिप से मिलाते हुए दोनों को। तो ये हमारी फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और रोज़ाना एक नई वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचती रहे। और जो ये आर्म होल की मार्किंग है ये ही सबसे मेन होती है कि अगर हम अंदर की तरफ हाफ इंच लेंगे तो हमें जो ये नीचे वाला मार्क करते हैं फिटिंग के लिए जो हम मार्किंग करते हैं उसको हम हाफ इंच ही नीचे की तरफ मार्किंग करते हुए लाएंगे एकदम गोलाई राउंड शेप में। तो उससे क्या होगा, हमारे ये जो आर्म होल में कपड़ा इकट्ठा हो जाता है वो नहीं होगा और एकदम अच्छे से फिनिशिंग आएगी, झोल नहीं लगेगा वहाँ पे। तो अब हम करेंगे इसकी कटिंग। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट की पार्ट की मार्किंग हो गई है और कटिंग भी कर ली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। अगर आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं और मैं लाइव लेती हूँ, लाइव ज्वाइन करें अगर सिलाई से इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये मेरा फ्रंट पार्ट हो गया है। अब बैक पार्ट कट करेंगे। तो इत, जितना हमारा हिप का है उसका ढाई इंच एक्स्ट्रा करते हुए ऐसे ही हमें बैक पार्ट के लिए फोल्ड कर लेना है। बैक पार्ट पे फ्रंट पार्ट को बिछाएंगे तो उसमें कोई भी बदलाव नहीं करना है, सिर्फ आर्म होल में हाफ इंच आगे की तरफ बढ़ाते हुए मार्किंग करनी है। वो मैं करूँगी तो आप अच्छे से देखना और समझना। वीडियो को फुल वॉच करोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और स्किप कर कर के देखोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और कहीं कहीं से छूट जाएगा, फिर आपका गलत हो जाएगा।
तो ये हमने फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट के ऊपर बिछा लिया है। अब हम यहाँ से जैसे हमने वो हाफ इंच अंदर की तरफ लिया था, ऐसे ही हाफ इंच बाहर की तरफ लेंगे और राउंड शेप दे देंगे इस तरह से। ये राउंड शेप देते हुए अब हमें कटिंग कर लेनी है। तो ये हमारा बैक पार्ट भी कट हो गया है और यहाँ पे हमें एक कट लगा लेंगे जहाँ से हम नीचे का वो बॉर्डर मोड़ेंगे। तो ये मेरे बैक और फ्रंट पार्ट कट हो गए हैं और मैं स्लीव्स कट मैंने कई वीडियो अपलोड की हैं, आप वहां से देख सकते हैं, क्योंकि स्लीव्स कट मैं इसकी बाद में करूंगी क्योंकि कपड़े में जॉइंट लगाना पड़ेगा। हैवी साइज़ है, इतना कपड़ा की चौड़ाई नहीं है, क्योंकि लाइनिंग के हिसाब से ही स्लीव्स बनानी पड़ेंगी। तो ये मेरी कुर्ती कट गई है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बगल में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच।